आस्मान छूती महंगाई ने एक और जहां कम आमदनी वालों की कमर तोड़ दी है तो वहीं मीडियम क्लास के परिवारों का बजट गड़ बड़ा गया है पिशले कई महीनों से लगतार रोज मर्रा में इस्तवाल होने वाली चीजों का दाम ऐसा बड़ा है कि गरीबों के नेवालों पर भी आफ़त आ गई है महगाई से करारा आम आदमी सरकार को कोस रहा है हलाकि इससे अलग वारानसी से एक दल्चस्प वाक्या सामने आया है दरसल वारानसी में समाजवादी पार्टी के यूथ विंग की स्वामित वाली कुछ दुकानों पर प्याज लोन पर मिल रही है लोन पर प्याज देने के लिए दुकांदार आधार काट गिर भी रख रहे हैं देश भर में प्याज के दामों में बढ़ हुतरी के बाद वारानसी में कुछ दुकांदारों ने ये तै किया है इस समाजवादी पार्टी के एक कारिकरता का कहना है कि ये प्याज की बड़ती कीमतों के खिलाफ हमारे आविरोध प्रदर्शन है हम लोगों का अधारकाट गिर्वी या चांदी के गहने गिर्वी रख रहे हैं जिसके बाद प्याज बेच रहे हैं कुछ जगउपर प्याज को लॉकर में भी रखा जा रहा है आपको बता दे कि बीते कई माईनों से प्याज के दाम में काफी तेजी आई है और प्याज की कीमत 100 रुपए प्रती किलो ग्राम से उपर चली गई है हैरान करने वाली बात ये है कि प्याज का दाम इतना मल गया कि यहां सेव से भी यह महंगा विक रहा है कुछ सब्ता पहले तक सेव जहां 80 से 100 रुपए तक बिक रहा था अब वो 50 रुपए प्रती किलो बिक रहा है वहीं प्याज ने सेव की जगा ले ली है और अब प्याज 100 रुपए प्रती किलो बिक रहा है अप्रेल माई में 20-25 रुपए तक पिखने वाला प्याज दिसंबर में 100 रुपए किलो तक पहुँच गया व्यापारी का अकड़ों से पता चलता है कि सीमी तापूर्ती के करण राजधानी दिल्ली में भी प्याज की खुदरा कीमत लगभग 90-100 रुपए प्रती किलोग्राम के भी चल रही है कीमत की यही स्थिती देश के अन्य हिस्सों में भी है बिरो रिपोर्ट यूपी तक इस समय प्याज इसती ही हो गए कि 100 रुपए किलो प्याज हो गई इतनी महांगाई किसी सरकार में नहीं थी जो महांगाई सरकार में है इसी प्याज पर सरकार अगला जब जब यह सरकार आता है तब तक खाने से लेके सारे समान महगे हो जाते हैं